हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने फिर से एक नया डिज़ाइन लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। तो देखिए, मैंने अपने पीस कट कर लिए हैं, तो मैं आपको इनका नाप बता देती हूँ। ये मेरा एक पीस है जो 6-6 इंच का है। ये मेरे 8 पीस हैं जो 4-4 इंच के हैं। ये भी मेरे 8 पीस हैं जो 4-4 इंच के हैं। ये मेरे 4 पीस हैं जो 4-4 इंच के हैं। ये मेरे 4 पीस हैं जो 3-3 इंच के हैं। ये भी मेरे 4 पीस हैं जो 3-3 इंच के हैं। ये मेरे 4 पीस हैं जो 2.5-2.5 इंच के हैं। और ये हमने पट्टी है जो मैंने 4 है और इसकी लेंथ हम डिज़ाइन के बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा होगा उसको हम कट करेंगे। तो ये हमने 15 इंच ले ली है। तो ये हो गया फ्रेंड्स, हमने सबके नाप बता दिए हैं। तो अब हम डिज़ाइन सेट करते हैं। तो ये पीस हमारा लास्ट में यूज होगा, तो इसे हम साइड में कर देते हैं। ये भी हमारा लास्ट में यूज होगा और ये भी हमारा लास्ट में यूज होगा। तो ये पीस भी हमारे लास्ट में यूज होंगे। तो सबसे पहले हमारे ये 4 पीस हैं, तो हम इनको सेट कर लेते हैं फ्रेंड्स, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने पीस बिछा ली है। अब हमारा ये हरा ये पीस हरे के साथ जाएगा और ये वाले पीस हमारे इन दोनों के साथ जाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, कोई कंफ्यूजन वगैरह ना रहे। तो इस तरीके से ये हो गया। ये हमारा ब्लू के साथ है और ये मेरा ऑरेंज के साथ है। तो ये पीस हो गए हमारे फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, अब हम बीच में लाइन लगाएंगे, जैसा कि मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ। ये हमें डबल शेड के पीस चाहिए फ्रेंड्स। तो देखिए, ये लाइन लगा ली है और ये हमने मार्जिन ले लिया है। तो ये हो गया फ्रेंड्स। देखिए, अब हमें बीच की लाइन को छोड़ के साइड साइड में सिलना है फ्रेंड्स। तो मैं इन सारे पीसों पे भी ऐसे ही लाइन लगा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे सारे पीस पे लाइन लग गई है। तो अब हम जैसे मैंने आपको सिलना बताया ऐसे ही हम सिल लेंगे दोनों तरफ बीच की छोड़ के लाइन। तो हम सारे पीस सिल लेते हैं फ्रेंड्स, फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरे सारे पीस सिल गए हैं। तो अब मैं आपको इनको कट करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, मैं इस पीस को कट करके दिखा रही हूँ आपको। तो ये देखिए, मेरा डबल शेड का हो गया ये पीस।
और मैं इस पीस को भी दिखा रही हूँ आपको कट करके। तो ये भी मेरा डबल शेड का हो गया फ्रेंड्स। इस तरीके से इसे ओपन करने के लिए आप इस तरीके से कीजिएगा। हम नेल्स की मदद से इसको प्रेस करेंगे और ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा। तो हमारा ये भी हो गया फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारा सीधा हो गया, ऐसे ही हो गया। अब हम तीसरा पीस कट करके दिखा रहे हैं फ्रेंड्स। ये भी हमारा डबल शेड का पीस है, तैयार हो गया है। ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम इन सारे पीसों को कट कर लेते हैं और कट करने के बाद हम इनको 3-3 इंच नाप लेंगे फ्रेंड्स। तो ये हमारे पीस 3-3 इंच तैयार होना चाहिए फ्रेंड्स। तो मैं आपको, ये हमारा 3 इंच का बोर्ड है, इसे हम इस तरीके से रखेंगे। मैं इन पीस को कट कर लूँगी अभी, पर आपको पहले दिखा देती हूँ। ये देखिए, जैसे हमने ये ले लिया पीस, अच्छी तरीके से इसको प्रेस कर लिया। आप चाहे तो इस पर प्रेस कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए ये मैंने ऐसे बोर्ड रख लिया। आपके पास अगर ये बोर्ड है तो आप इस तरीके से इस्तेमाल कर लीजिएगा। अगर आपके पास ये बोर्ड नहीं है तो आप एक गत्ते का टुकड़ा ले लीजिएगा, या कोई हैवी सा गत्ता या मोटा सा कागज़ हो उसको ले लीजिएगा और 3 इंच का उसका बोर्ड तैयार कर लीजिएगा। ये मैंने प्लास्टिक की शीट है जिसे मैंने कट करके बोर्ड बनाया हुआ है। तो ये देखिए इस नोक से इस नोक तक ये पीस हमारा, कोने हमारे जुड़ने चाहिए फ्रेंड्स। तो ये हमारे कोने जुड़ चुके हैं। जब आप इस तरीके से निशान लगाए तो आप पतले चौक का इस्तेमाल कीजिएगा। अगर चौक नहीं है तो आप मेरे जैसे मैं इस पेन का यूज कर रही हूँ, आप भी पेन का यूज कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए ये मेरा जितना भी एक्स्ट्रा था वो सब अलग से दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स। तो हमें इस तरीके से ही इन पीस को तैयार करना है। तो हमारा जो एक्स्ट्रा है उसे हम इस तरीके से कट कर देंगे ताकि हमारा पीस बिल्कुल 3 इंच तैयार रहे इस तरीके से। तो मैंने ये पीस कट कर लिया है फ्रेंड्स। अब मैं बाकी के सारे पीस इसी तरीके से कट कर लूँगी और इनको अच्छी तरीके से सेट कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं आपको इनका डिज़ाइन सेट करके दिखाऊंगी। तो हमें इस तरीके का पीस चाहिए फ्रेंड्स। तो हम सारे पीस इसी तरीके से कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स।
तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे ये पीस कट हो गए हैं और मैंने इनको 3-3 इंच नाप लिया है और उसके हिसाब से हमने अच्छे तरीके से इनको कट कर लिया है और फिनिशिंग से इनको अच्छी तरह प्रेस भी कर दिया है जिससे कि ये बिल्कुल सीधा रहे। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब हम इसका डिज़ाइन सेट करेंगे। तो मैं डिज़ाइन लगा लेती हूँ फ्रेंड्स, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा डिज़ाइन हो गया है और ये बीच में आएगा। तो देखिए मेरा डिज़ाइन सेट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इनके 4-4 पीस ले लेंगे फ्रेंड्स। तो मैं इनको थोड़ा इजी सिलने के लिए इन 4-4 पीसों का सेट बना लेती हूँ कि 4 ये हो गए तो 4 ये हो गए, तो इस तरीके से, और 4 पीस हमारे इस तरीके से ये हो गए। तो हम 4-4 का सेट बना के और सिल लेते हैं फ्रेंड्स। तो मैं आपको सिल के दिखाती हूँ। पहले हम इसको, ये जो हमारा पीस है इसको इस पर रखेंगे और यहाँ से सिल देंगे। फिर हम इसको भी इस पर रखेंगे और यहाँ से सिल देंगे। जब ये दोनों पीस हमारे हो जाएंगे फ्रेंड, तब हम इसके ऊपर पलट के इन दोनों को जॉइंट से जॉइंट को मिला के और फिर हम इसको सिल देंगे। तो ऐसे ही मैं सिल के दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें ऐसा पीस तैयार करना है। और पीछे देखिएगा फ्रेंड्स कि जब हमने इसको सिला था तो हमने इसका जॉइंट इधर और इसका इधर रख किया था ताकि हमारा यहाँ से हैवी ना हो जाए। तो ये देखिए हमने सिल दिया और अच्छा फिनिशिंग से आ गया फ्रेंड्स। ऐसे ही हम बारी बारी इनको भी सिल लेंगे। तो मैं आपको बाकी के सिल के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने 4-4 करके ये पीस सिल लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक लाइन ये लेंगे, जैसे हमारे पीस सिल गए हैं इसी लाइन पर हम इसको ऐसे रखेंगे, जॉइंट से जॉइंट को मिलाएंगे, एक जॉइंट इधर करेंगे तो एक जॉइंट इधर, और फिर हम इसको यहाँ से सिल देंगे। तो ये जब हमारा सिल जाएगा फ्रेंड्स, तो ऐसे ही हम इस पीस को भी इसके ऊपर पलटेंगे, जॉइंट को देख के, जॉइंट को मिला के इसको इस तरीके से करके, और यहाँ भी हम सिलाई लगा देंगे। तो हमारी ये लाइन कंप्लीट हो जाएगी। और सेम हम इस लाइन के साथ करेंगे। अब हमारा जो ये पीस है इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, पहले हम इसको सिल लेते हैं। तो यहाँ से सिल लेंगे फ्रेंड्स, और जो भी हमारा इसका एक्स्ट्रा होगा उसको हम साइड में निकाल देंगे, क्योंकि ये पीस हम मेरा आधा इंच एक्स्ट्रा है। तो मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा ही लिया था फ्रेंड्स, ताकि कपड़े में कोई छोटा बड़ा ना हो जाए, इसीलिए, क्योंकि हम बाद में इसको कट कर लेंगे। तो ये हो गया। जब हम इन दोनों पीस को सिल लेंगे तब हम इसको कट करेंगे, और इस पीस को हम इनके सिलने के बाद कट करके तब इस पीस को सिलेंगे। तो पहले मैं इन लाइन को कंप्लीट कर लेती हूँ फ्रेंड्स, फिर मैं आपको इसे सिल के दिखाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे ये दोनों पीस सिल गए हैं। अब हमने ये सिल लिया है। अब इस सिलने के बाद इसको हम इस तरीके से पलटेंगे और जो भी हमारा एक्स्ट्रा होगा उसको हम कट कर लेंगे।
तो देखिए इस तरीके से कि जो भी हमारा ये एक्स्ट्रा है हम इस ऐसे ही निशान लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो जो भी हमारा निशान था वो हमने लगा लिया है। तो अब हम इसको कट कर दे रहे हैं। कट करने के बाद हम इसके साथ दूसरा पीस जॉइंट करेंगे। ये पीस साथ के साथ कट इसलिए नहीं किया फ्रेंड्स कि बहुत बार ये छोटा बड़ा हो जाता है, तो इसलिए पीस लास्ट में ही कट कीजिएगा। ये हो गया हमारा कट। अब हम इस पीस को इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देंगे। तो मैं सिल लेती हूँ फ्रेंड्स, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये सिल गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस पीस को पलटेंगे और हमारे इस जॉइंट से और इस जॉइंट को हम पिनअप करेंगे और पिनअप करने के बाद इसको हम सिलेंगे। यहाँ बीच में कोई दूसरा जॉइंट नहीं है, इसलिए यहाँ पिन नहीं लगाएंगे फ्रेंड्स। यहाँ और यहाँ हम पिनअप कर लेंगे और लाइन से सीधा सिल देंगे। सेम हम यह करेंगे फ्रेंड्स कि इसको भी हम इसी तरीके से रखेंगे, यहाँ जॉइंट पे पिन लगाएंगे और यहाँ से सिल देंगे। तो मैं इसको आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये हो गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इन पीस का इस्तेमाल करेंगे। तो हमें चारों तरफ बॉर्डर लगाना है। तो देखिए इस तरीके से जो मेरा ये एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे। पहले हम एक पीस इसके यहाँ सिल लेंगे। तो मैं इसको सिल लेती हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले मैंने इस पर एक एक पट्टी जोड़ ली है दोनों तरफ। देखिए अब हम क्या करें, अब हमारी ये जो एक एक पट्टी जुड़ गई है, अब एक पट्टी में ही हम ये दोनों जॉइंट करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से जो हमारा एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे फ्रेंड्स। तो पहले हम इसको सेट कर लेते हैं ताकि हमें पता रहे कि हमारा डिज़ाइन कहाँ तक तैयार है। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ एक पिन लगा लेंगे। तो हम बिल्कुल बीचों बीच ये पिन लगाएंगे। ये देखिए हमारी पिन लग गई है। अब हम इसको भी नाप लेंगे। यहाँ से हम सीधा सिलेंगे और यहाँ जो हमारी लाइन आ गई है, ये लाइन से लाइन बिल्कुल जुड़ी हुई आई है इस तरीके से।
देखिए ये इस तरीके से, तो हमारा ये इतना कटेगा और ये जो हमारा मार्जिन के लिए जो हमारा उसके अंदर सिलेगा। तो हम यहाँ से कट करेंगे फ्रेंड्स। तो मैं कट कर लेती हूँ इस तरीके से, ये हो गया। अब हम ये एक पीस लेंगे और यहाँ इसको सिल देंगे। तो सिलने के बाद फ्रेंड्स हम जब इसको यहाँ से सिल देंगे तो उसके बाद सिलने के बाद इसको भी हम इसी तरीके से यहाँ जॉइंट से जॉइंट को मिला के और ऐसे सिल देंगे। तो मेरा ये हो गया फ्रेंड्स। और फिर हम ऊपर भी इसी तरीके से करेंगे कि हमने दूसरी पट्टी ले ली है, यहाँ जॉइंट से जॉइंट को मिलाएंगे, पिनअप करेंगे और पिनअप करने के बाद यहीं से इसको सीधा सिल देंगे, जैसे मैंने आपको दूसरे पीस में बताया। तो इसको भी हम इसी तरीके से लेंगे। यहाँ हमारा जॉइंट आ रहा है तो हम इस जॉइंट पर यहाँ पहले एक निशान लगा लेंगे। ये लग गया हमारा। और ये हमारा मार्जिन के लिए कि जो हम सिलेंगे। अब हम इसको कट कर लेते हैं और दूसरा पीस भी ऐसे ही रख के, ये जो पीस है हमारा, हम इसको भी यहाँ रख के इसको पहले यहाँ से सिलेंगे और सिलने के बाद इसको भी हम पहले पिनअप कर लेते हैं। ये हो गया। और फिर इसको यहाँ पिनअप करके जॉइंट से जॉइंट को और पूरा सिल देंगे। तो ये मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। देखिए यहाँ से भी परफेक्ट शेप आई है और यहाँ से भी बिल्कुल अच्छी तरीके से फिनिशिंग से सिलाई फ्रेंड्स। तो देखिए अब आप इसका चाहे कुशन कवर बनाइए या पिलो कवर बनाइए या टीवी कवर, फ्रिज कवर या फिर सोफ़ा कवर, बेड शीट, कुछ भी बनाइए। तो देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन है। तो आप भी इस डिज़ाइन का कुछ ना कुछ यूज कीजिए और मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अभी के लिए बाय।